आदिवासी, वनवासी, देश का प्रत्यक नागरिक, खुद को एक समान महसुस करें। एक ऐसा भारत, जहां पर बिजली, पानी, जैसी सुविधाओं में भेदभाव नहीं, एक समान अधिकार हो। यही तो आज देश कर रहा है, इसी दिशा में तो नीत नए लक्ष तै कर रहा है, और यह सब हो रहा है, क्योंकि आज देश के हसंकल्प में सब का प्रयास जुड़ा हुआ है। साथियों, जब सब का प्रयास होता है, तो उससे क्या पनाम आते हैं, यह हमने करोना के विरुद देश की लड़ाई में भी देखा है। नए कोविड अस्पतालों से लेकर, बेंटिलेटर तक, जरूरी दवाईयों के निर्माण से लेकर, सो करोड बैक्सिन डोज के पड़ाव को पार करने तक, यह हर भारतिया, हर सरकार, हर इंडस्ट्री, यानि हर एक नागरिक, यानि सबके प्रयास से ही संभव हो पाया है। सबका प्रयास की इसी भावना को हमें, अब विकास की गती का, आत्म निर्भर भारत बनाने का, एक मजबूत आधार बनाना है। अभी हाल ही में, सरकारी विभागों की साजा शक्ती को, पी-एम गती शक्ती, नेशनल मास्टर प्लान के रुप में, एक प्लेटफर्म पर लाया गया है। बीते वर्षों में जो अनेक रिफॉर्म किये गए हैं, उनका सामीक परणाम है, कि भारत निवेश का, एक आकरसक डेस्टिनेशन बन गया है। भाई और बहनों, सरकार के साथ साथ समाज की गती शक्ती, अगर ये जूर जाये तो, बड़े से बड़े संकल्पों की सिद्धी कठी नहीं है, सब कुछ मुम्किन है। और इसलिए, आज जरूरी है कि जब भी हम कोई काम करें, तो ये जरूर सोचें, कि उसका हमारे व्यापक राष्ट्रिय लक्षों पर क्या असर पड़ेगा। जैसे स्कूल कॉलेज में, पढ़ाई करने वाला युवा, एक लक्ष लेकर चलें, कि वो किस सेक्टर में क्या नया इनोवेशन कर सकता है। सफलता और सफलता अपनी जगह पर है, लेकिन कोशिश बहुत जरूरी है। इसी प्रकार जब हम बाजार में खरीदारी करते हैं, तो अपनी पसंद नापसंद के साथ साथ ये भी देखें, कि क्या हम उससे आत्म निर्भर भारत में सयोग कर रहे हैं, या हम उससे उल्टा कर रहे हैं। भारत की इंडुस्ट्री भी विदेशी रौ मट्रियल या कंपोनेंट्स पन निर्भरता के लक्ष से तै कर सकती हैं। हमारे किसान भी देश की आवर्शक्ताओं के अनुसार नई खेती और नई फसलों को अपना कर आत्म निर्भर भारत में भागीदारी मजबूत कर सकते हैं। हमारी सहकारी संस्ताएं भी देश के छोटे किसानों को मजबूत करें। हम जितना ज़्यादा ध्यान हमारे छोटे किसानों के पर केंद्रित करेंगे। उनकी भड़ाई के लिए आगे आएंगे। गाओं के अत्यन दूर दूर के स्थानों तक हम एक नया विस्वास पैदा कर पाएंगे। और हमें इसी दिशा में संकल्प लेने के लिए आगे आना है। साथियों ये बाते सामान ने लग सकती हैं लेकिन इनके परणाम अभूत पूर्व होंगे। बीते वर्षव में हमने देखा है कि छोटे समझे जाने वाले स्वच्छता जैसे विशयों को भी जन भागीदार जयें कैसे राष्ट की ताकत बढ़ाया है। एक नागरिक के तौर पर जब हम एक भारत बन करके आगे बढ़े तो हमें सफलता भी मिली और हमने भारत की स्रेश्टता में भी अपना योगदान दिया। अब हमेशन याद रखिए छोटे से छोटा काम भी महान है अगर उसके पीछे अच्छी भावना हो। देश की सेवा करने में जो आनंद है जो सूख है उसका वरन शब्दों में नहीं किया जा सकता। देश की अखंडता और देश की एक्ता के लिए अपने नागरिक करतवियों को पूरा करते हुए हमारा हर प्रयास ही सरदार पटेल जी के लिए सच्ची स्रद्धान जली है। अपनी सिद्धियों से प्रेणा लेकर हम आगे बढ़ें देश की एक्ता देश की सर्ष्टता को नई उचाई दें इसी कामना के साथ आप सभी को फिर से राष्ट्रिय एक्ता दिवस की बहुत बहुत बढ़ाई धन्यवाद। तो प्रधान मंत्री का इस संबोदन सर्दापर लिग 146 विजयनती पर प्रधान मंत्री का ये संबोदन आप सुन रहे थे और ये बता दें आपको आज अलग अलग जगे विशेश कारिक्रम जो हैं इस दिवस पर किये जा रहे हैं और प्रधान मंत्री फिलहाला संबोदत क रहे थे उसी की तस्वीरे फिलहाल आप टेलिविजिन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि सरीकी का भवे कारक्रम जो है सर्दाव लभाई पटेल की 146 वी जयनती पर रखिया जा रहा है सुबह सीम योगी आदतनात को भी हमने आपको सुना आया सीम योगी आदतनात ने भी की और इसके लाबा तीसरी तस्वीर है स्रीम द्हामे की रनफ़ यूँटी कारक्रम जो ने श्रकत की यहां पर और अश्रदानी नो ने भी सर्दार वलभाई पटेल को अर्पत की 13 कारक्रम अलग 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 तस्वीर इन तीनों कारक्रम की इस पक आप टेलिविजिन स्क् परमाणू उर्चा पर अंदर प्रविश्टान इन सभी जगा पर से यह इसे पेरी पसंद आए